ब्रेक के बाद स्वागत है आपका अब बनाने जा रहे हैं पालक पनीर की बिर्यानी जी हाँ वेश्टेबल बिर्यानी बनाई है हमने नॉन्विज बिर्यानी सुनी होगी लेकिन एक नई बिर्यानी है वो है पालक पनीर की बिर्यानी उसको बनाईए मेरे साथ में और नोट डाउन करते जाहिए इसके इंग्रीडियन्स लेंगे पहले प्याज और प्याज को करेंगे स्लाइस लेंगे देशी खी डालेंगे यसमें थोड़ा सा जीरा थोड़ी सी राई थोड़ी सी कालिमेज लॉंग और थोड़ी सी चुटी भर इंग् नाते टेश पत्ता है में डाल ये तेश पत्ता थाच बै ज़्स au डालेंगे तेश पत्ता तो आप में डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च अब मैं डालूँगा इसमें कटा हुआ प्याज पाती में डालेंगे अधरक लसन का पेस्ट साथी में डालेंगे अधरी मिर्च तो फोड़ा अधरक लसन जब नीचे चिपकने लगे तो फोड़ा सा पानी डाल देंगे अधर्च और अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी कस्तुरी मेति, थोड़ी हल्दी, थोड़ी लाल मेज, नमा, जीरा पाउडर, पुड़ा ज़रा मसाला, सबसे पहले डालेंगे हम इसमें, फोदीना, अब इसकी सबसे खासियत यह है, कि अब जिस तरीके से मैं चीजें इसमें डाल रहा हूँ, आपको यही स्टेप्स जहान में रखने हैं, ग्रेवी बनी है, ग्रेवी के उपपर, फोदीना डालना है, अब इसमें मैं डालूँगा पनीर, पनीर को अच्छे से इस तरीके से आप स्पृंकिल कर दें, और अब इसमें आप डालें पीगावा धुलावा पालक, जो कि मैंने हलका सा काट के रखा है, बहुत ही फ्रेश और और्गेनिक रेसिपी है, सारी चीजें इसमें बहुत फ्रेश है, थोड़ा पालक को इस ग्रेवी के साथ हम पका लेंगे, और हमें इसकी इस तरीके की लेयर्ज रखनी है, अब मैं इसमें डालूँगा चावल, चावल जो है इस तरीके से उपर पिखेरने हैं, इस तरीके से चावल को जो है, आप अपना लेयर लगा लें, और अब इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी जो है, बिल्कुल साइट से डालें, तो पानी की कॉंटिटी का ध्यान रखें, उतना ही पानी डालें, इससे की ये चावल जो है, वो बस पक जाएं, करीब चावल और उसकी कॉंटिटी में इतना हिस्सा रखें, और इससे अब करीब दस से बारा मिनिट के लिए कवर कर देंगे, चाहें तो इसमें दम लगा सकते हैं, आटे की गोली बना करके और इसमें साइट में चिपका के उपको ठकन रख दें, तो इसमें दम लग सकता है, लेकिन इसमें पानी की कॉंटिटी आपको बीच-बीच में देखनी पड़ती है, तो इसके लिए आप ये वाला पैटन जो बिर्यानी जो है इसकी खासियत है कि इसका जो चावल है वो तूटना नहीं चाहिए और इसमें बहुत तरीके के चावल आते हैं बहुत वेराइटी हैं बड़े इकवाला चावल आते हैं जो इकवाला चावल होते हैं वो बड़े नॉन्वेज बिर्यानी में काम आते हैं देखें कि आप बहुत अच्छे से ये चावल जो है पक चुका है अब सबसे वड़ी बात है पुदीना जो है बियानी की जान है ज़िए आपको इसी भी बियानी बनाएं उसमें पुदीने का जो स्वाद है यह उसका जो फ्लेवर है वो उसको बियानी का टेस्ट दे देता है आप जैसे मूं में रखेंगे तो आपको लगेगा कि आप बियानी खा रहे है और उसका क्यों एक कारण है वो है पुदीना आप चाहें तो इसमें गुलाब जल डाल सकते हैं केसर डाल सकते हैं केवडा डाल सकते हैं इसे सर्फ करने के लिए जो सबसे अच्छा पार्ट है वो यह है कि हमें इसे इस तरीके से उठाना है और स्लांट करके से सर्फ करेंगे जिससे कि इसका निचला हिस्सा है वो भी दिखता रहे तो कि हमने इसमें आपको ध्यान है कि हमने इसमें नीचे जो है लेयर लगाई थी पालक की और पनीर की यह देखें आप पालक और पनीर की जो लेयर है वो एज़ेटिस बनी भी है यह देखें आप पालक पनीर इस तरीके से बहुत बहुत ही खुबसूरत कॉम्बिनेशन बना हुआ है और यह वाला जो कॉम्बिनेशन है मैं इसे थोड़ा आगे की करफ रखूंगा बिर्यानी का है तर्विंग ही इसकी स्टायल है बिर्यानी को किस तरीके से आप सर्व करते हैं चावल और उसके जो मेन इंगरिडियन्स होते हैं वो किस पॉंटिटी में आप सर्व करते हैं मेरी बिर्यानी तयार है फ्लेवर्स बहुत सारे आ रहे हैं और मैं तयार हूँ इसे मेरे रायते के साथ में जो कि मैंने बनाया गरम मसाले का रायता साथ में मैं डालूँगा एक हरी मिर्च तो ये थी मेरी आज की रेसिपी पालक पनीर की बिर्यानी जी हाँ बनाई मैंने मेरे स्टाइल में तो ये थी आज दो रेसिपी पहले मैंने बनाए नारिल के चावल फिर मैंने बनाई बिर्यानी इस बार के लिए बस इतना ही यदि आप इसके इंग्रीडियन्स लिखना भुल गएं, प्लीज नोट दाउन कीजिए आवशक सामगरी, चावल, घी, राई, साबुद्धनिया, लौंग, काली मिर्च, नारेल का बुरादा, लाल शिमला मिर्च, हरी मिर्च, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, प्याज, अद्रक लहसुन का पेस्ट, पालक, पनीर नारेल के चावल, पैन में घी गर्म करें, इसमें राई, साबुद्धनिया, लौंग, काली मिर्च, तेजपत्ता, जावित्री, जीरा और नारेल का बुरादा डाल कर भुनें, लाल शिमला मिर्च, हरी मिर्च काट कर डालें, फिर इसमें भीगे हुए चावल और पानी डा डाली मिर्च, लौंग, ही, तेजपत्ता और साबुत लाल मिर्च डालें, फिर कटा हुए प्याज, अद्रक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च डालें, इसके बाद इसमें हल्दी लाल मिर्च, नमक, गरम साला, जीरा पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल दें, इसके बाद इसमें उपर से इस तरह से पुदीने, पनीर और पालक की लेयर बनाए और फिर इसमें उपर चावल और पानी इस तरह डाल कर पकाए पकने के बाद गर्मा गर्म सर्व करें तो बस आज के लिए इतना ही मैं लेता हूं इजाज़त अगली बार फिर मिलूँगा एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए नमस्कार